सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का पहला वीडियो है। अगर आपने कल के वीडियोस को नहीं देखा है और आप देखना चाहते हो, डेफिनेटली आप चेकआउट कर सकते हो, आपको चैनल पर वीडियोस मिल जाएंगे। मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो को। इस वीडियो में बात करने वाले हैं एज यूजुअल q1 के रिजल्ट्स के बारे में बात करेंगे। तो पहले यार सब्सक्राइब कर देना चैनल को, क्योंकि 750 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, 800 का टारगेट है। तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। तो आगे बढ़ेंगे एंड यहाँ पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा पावर के q1 results के बारे में, ठीक है। और यहाँ पे सबसे पहले आपको अगर ये रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको, अ, सिंपल सा आना है BSE के वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको लिखना है टाटा पावर, नीचे आओगे यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे रिजल्ट पे क्लिक करोगे, मतलब इस वाले पीडीएफ पे 8.96 MB, तो ये आपका ओपन हो जाएगा। पेज नंबर 9 पे आपको आ जाना है। ओके, तो सबसे पहले मैं कुछ बातें आपको बता दूं वीडियो स्टार्ट करने के पहले, जो मैं आपको हमेशा कहता हूं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मैं ज़्यादा फोकस करता हूं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मैं कम फोकस करता हूं। लेकिन इस वीडियो में मैं दोनों के बारे में ही बात करूंगा। पहली बात। दूसरी बात कि यहाँ पे, अ, जो नंबर्स हैं वो कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं। तीसरी बात, जो भी वैल्यूज़ यहाँ पे लिखे हुए हैं वो रुपीज़ करोड़ पे हैं, ठीक है। और सबसे आखिरी बात, आप एक बार जो है, अ, सीक्वेंस देख लो, ठीक है, कॉलम्स का। तो ये करंट क्वार्टर है, ये प्रीवियस क्वार्टर है और ये प्रीवियस ईयर का क्वार्टर वन है। इसके बाद है फाइनेंशियल ईयर 23, तो उसके बारे में बात नहीं करने वाले हैं इस वीडियो में, क्योंकि इन तीनों को ही आपस में कंपेयर करने वाले हैं। So without wasting, uh, any time start करते हैं वीडियो को। और, uh, यार सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया होगा मेरे हिसाब से, एक बार लाइक भी कर दो वीडियो को, है ना। तो अब स्टार्ट करते हैं। टोटल इनकम के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो यहाँ पे जो टोटल रेवेन्यू की बात है 14,638 पहले था, आज से एक साल पहले, वो सॉरी अगर आपको साइड से आवाज़ आया हो तो 14,638 था, और अब वो एक साल बाद मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ करके 15,484 हो चुका है। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा जंप आपको देखने मिल रहा है 14,638 से 15,484। एक बार अगर बात कर लेते हैं इसके परसेंटेज के बारे में कि यहाँ पे ये कितना परसेंटेज होता है, तो यहाँ पे, अ, जंप तो है बट ज़्यादा परसेंटेज नहीं है। एक्चुअल में ये 5.7 मतलब लगभग 6% के आसपास आप मान सकते हो, 6% का जंप है, और वो भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो 6% का जंप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, अ, मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, ऑल्दो ठीक है यार जंप हुआ है, अच्छी बात है, बट हाँ ये जंप जो है काफ़ी, अ, एवरेज सा जंप है, काफ़ी मिनिमम, मिनिमल सा जंप है, तो कुछ बड़ी बात नहीं है। तो मुझे जो है total income year on year basis पे तो ओके ओके सा लगा। अगर मैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपेयर करूँ तो यहाँ पे कुछ फिर भी अच्छा जंप देखने मिलता है, 13,325 से बढ़ करके 14,484 तक जा चुका है। तो ओवरऑल टोटल इनकम तो मुझे, अ, ठीक ठीक सा लगा, ठीक है।
ना ज़्यादा ख़राब है ना अच्छा है। वैसे मैं आ, कुछ हद तक इसे आ, अच्छा ही कहूँगा, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर में भी ग्रोथ है। ऑल्दो जो ग्रोथ है वो ज़्यादा नहीं है लेकिन ग्रोथ है, वो भी एक बात है। तो ऑल्दो मैं इसे ठीक ठीक कहूँगा जैसे मैंने बताया। इसके बाद बात करेंगे net profit for the period के बारे में, ठीक है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कह लो, net profit for the period कह लो, एक ही बात होता है। तो यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे 883 से बढ़ करके 1140.97, मतलब 1141 ही आप कह सकते हो। तो एट एटी थ्री से बढ़ करके 1140 के आसपास ये पहुँच चुका है, ठीक है। एक अच्छा जंप है। अगर आप इसका परसेंटेज निकालोगे लगभग ट्वेंटी नाइन परसेंट के आसपास आएगा, ट्वेंटी नाइन थर्टी परसेंट। आप एक बार फिर से अपने एंड पे चेक कर लेना। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो जंप है वो लगभग थर्टी परसेंट के आसपास का है, सॉरी। और अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे तो 938 से बढ़ करके 1140 पे आ चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अच्छा खासा जंप देखने मिल रहा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक बहुत अच्छा जंप है, थर्टी परसेंट का जंप, थर्टी नहीं एक्चुअली ट्वेंटी नाइन ही है। तो ट्वेंटी नाइन परसेंट का jump is very good actually, मुझे तो अच्छा लगा खैर। तो uh, आप uh, बताना आपको कैसा लगा। तो ओवरऑल नेट प्रॉफिट जो है वो मुझे अच्छा लगा, ठीक है, और रेवेन्यू मुझे ठीक ठीक लगा। एक बार मैं ईपीएस के बारे में बात करूंगा तो ईपीएस आप यहाँ पे देख सकते हो, ये रहा ईपीएस, ठीक है। तो वन पॉइंट सिक्स सिक्स जो था वो बढ़ करके थ्री पॉइंट फाइव ज़ीरो पे जा चुका है, ठीक है। एंड इसके बाद अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे 1.91 से बढ़ करके 3.5 के आसपास जा चुका है, तो जा चुका है, तो या अच्छा ग्रोथ है, अच्छा जंप है और ईपीएस भी काफ़ी ग्रो किया है। अब यार एक बार मैं कंक्लूड करूंगा वीडियो को और एक बार समरी के बारे में बात करेंगे कि ओवरऑल जो है रिजल्ट में क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या इंक्रीज हुआ, क्या डिक्रीज हुआ वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले बात करेंगे रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट और ईपीएस के बारे में बात करेंगे। तो revenue year on year basis पे रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है, ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है, इसी वजह से मैं सिंगल टिक लगा रहा हूँ। छः परसेंट का growth is very normal. Net profit काफ़ी अच्छा इंक्रीज हुआ है, ईपीएस भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रेवेन्यू अच्छा है, नेट प्रॉफिट भी अच्छा है, ईपीएस भी अच्छा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे सब कुछ अच्छा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है रेवेन्यू वो मुझे थोड़ा थोड़ा कुछ हद तक कम लगा, net profit and EPS are good. तो अगर आप मुझसे पूछोगे कैसा रहा रिजल्ट, आपको कैसा लगा रिजल्ट, तो मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। तो मुझे जो है ओवरऑल रिजल्ट अच्छा लगा, इट्स गुड, बट ये बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं है। क्यों? वही बात है, रेवेन्यू यहाँ पे छः परसेंट ही बढ़ा है, जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा एक्चुअली, ठीक है। और इसी वजह से मुझे ये रिजल्ट ओवरऑल जो है अच्छा लगा, नहीं तो अगर रेवेन्यू अच्छा करता तो मुझे ये रिजल्ट बहुत अच्छा लगता। तो कल मेरे हिसाब से कुछ पॉजिटिव मूवमेंट हमें आ, मुझे दिख सकती है, मतलब obviously again no recommendation, but मेरे हिसाब से ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि कल कुछ पॉजिटिव मूवमेंट इसमें दिख सकता है, ठीक है। और या तो न्यूट्रल रहेगा या तो पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। नेगेटिव का चांस मुझे बहुत बहुत कम लगता है। बाकी ठीक है यार, एंड करते हैं वीडियो को, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा डेफिनेटली यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं किसी और वीडियो में इसके बाद वाले वीडियो में ऑब्वियसली। जय हिंद and thanks for watching.